Hello everyone, welcome back again to the Himachal Pradesh quick revision series. In this particular video we are going to discuss some dances and dramas and then उसके साथ हम लोग कुछ एक लैंग्वेज का पोर्शन देखने की कोशिश करेंगे। आइए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि कौन कौन से डांसेस हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेंगे। सो सी, सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ एक फोक डांसेस की। तो फोक डांसेस जो है हिमाचल प्रदेश के, उनको हम दो कैटेगराइज, you can say दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। The first one is the solo dance, you can say here, और उसके बाद हम देख सकते हैं that we have a group dance. देखिए, what is the difference between this solo and group dance. You see, solo dance में बेसिकली होता क्या है that you can say 2 to 3 और you can say 4 person जो है वो पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन एक टाइम पे एक या दो ही डांस करते हैं। जबकि अगर बात करें ग्रुप डांसेस में, then hundreds of people, you can say hundred of peoples जो है they are participate in this particular dance as you see. देखो, अब आपसे एग्जामिनर ये पूछ सकता है दैट ये जो सोलो डांस हैं इनके कुछ एक एग्जाम्पल्स आप लोगों को पता होने चाहिए दैट कौन सी कैटेगरी जो है सोलो डांस में आती है। जैसे गिद्धा, गिद्धा जो है ये आपका बिलासपुर और सोलन के एरिया का एक फेमस डांस है, और ये डांस आपको you can see, ये डांस आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा। Particular Giddha is the solo dance of Bilaspur and Solan. Then उसके बाद अगर हम बात करें Munjra, Munjra is a very important, it is a part of Sirmaur and Shimla hills my dear. Hashtag कर लीजिएगा, इस तरह की स्टेटमेंट्स आपसे अक्सर एग्जाम में पूछी जाती हैं दैट मुंजरा जो है ये सोलो डांस है और कहाँ होता है, सिरमौर और शिमला हिल्स के एरियाज में आपको ये डांस देखने को मिलेगा। इसमें होता कुछ नहीं, एक ग्रुप होता है, उस ग्रुप में you can say number of people बैठे होते हैं और साथ साथ में जो ऑर्केस्ट्रा टाइप में होगा वो बैठा होगा और एक पर्टिकुलर पर्सन उठेंगे और वो डांस परफॉर्म करते हैं। उसके बाद देखेंगे तो Parekshani is a solo dance, then उसके बाद Natrambh is another solo dance, और उसके बाद चेरी, चेरी के बाद आप you can say Thali dance जो है ये आपके सोलो कैटेगरीज में आते हैं। और वहीं अगर बात करें ग्रुप डांसेस की, तो इनमें हमने देख लिया that thousand of peoples you can they participate in the dance, और वो अपने अपने ट्रेडिशनल कस्टम्स में आपको देखने को मिलेंगे, अपनी ट्रेडिशनल ड्रेसेस में आप लोगों को कॉस्ट्यूम्स में देखने को मिलेंगे वो लोग। और यहाँ पे सर्कुलर और सेमी सर्कुलर पैटर्न दोनों के अंदर जो है ये डांस परफॉर्म किए जाते हैं। कुछ एक एग्जाम्पल जैसे नाटी हो गया, करथी, क्यांग, वाक्यांग एसेट्रा एसेट्रा, इस तरह के जो वेरियस डांस फॉर्म्स हैं ये सारे के सारे आपके आते हैं ग्रुप डांसेस में। अब बात कर लेते हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज कुछ डांस इंपॉर्टेंट। तो किन्नौर की अगर बात करें तो किन्नौर में सबसे पहले देखिए, हालांकि मैं बता दूं हिमाचल प्रदेश में maximum dance are the group dance, okay, तो यहाँ पे जो सोलो डांस थे उनके एग्जाम्पल हम लोगों ने देख लिए। If we talk about the Kinnaur, तो किन्नौर में हम लोगों को डीमन डांस देखने को मिलेगा। इस डांस को छम डांस के नाम से भी जाना जाता है and also known as the Lama Devi dance, you can say Lama Devi dance भी इसी को कहा जाता है। This particular dance is performed with the demon mask my dear. 3579, 3579 की संख्या में यहाँ पे मास्क जो है लगाए जाते हैं और इस डांस को परफॉर्म किया जाता है। This dance is quite similar to the Punjabi Bhangra, याद रखिएगा इस बात को। और इस डांस के जो लीडर होते हैं उनको आप घुरी भी बोल सकते हैं और घुरे भी आप you can say बोल सकते हैं, याद रखिएगा छम डांस के बारे में। Then उसके बाद किन्नौर की बात करें तो किन्नौर में हम लोगों को देखने को मिलेगा कयांग। नाउ ये जो कयांग डांस है, as you see man and women, पहली तो बात हैशटैग कर लीजिए कि दोनों ही परफॉर्म करते हैं इस तरह के डांस को, कयांग डांस को। और उसके बाद आपने याद रखना है यह सेमी सर्कुलर में ये फॉर्म में होता है और उसके बाद म्यूजिशियन जो है इसके सेंटर में आपको देखने को मिलेंगे। कयांग डांस जो है ये नंबर ऑफ वेराइटीज में होगा, जैसे कि नागा क्यांग, हेरकी क्यांग, शूना क्यांग और जातरू क्यांग, ये चारों टाइप आप लोगों ने याद रखनी है। नागा क्यांग की बात करें then yes it is the copy of movement of snake as you see. और अगर बात करें हम हेरकी क्यांग की तो it is faster in tempo and dance to a romantic song, याद रखिएगा। वहीं बात करें शूना क्यांग की then it is a combination of both slow and fast movements. और जातरू क्यांग जो है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है because it is connected with the song sung at the ceremonial movements, यानी कि कुछ एक सेरेमोनियल मूवमेंट्स के दौरान जो पर्टिकुलर सॉन्ग गाए जाते हैं उनसे कनेक्ट है आपका जातरू कयांग। तो कयांग is a hashtag कि वो किन्नौर के अंदर होता है। और दूसरी बात नागा, हेरकी, then उसके बाद you can say शूना और जातरू क्यांग जो है ये भी किन्नौर में। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट डांस है वो आपको देखने को मिलेगा, it's वाक्यांग डांस, बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी कि देखिए एक बार क्वेश्चन पूछा गया कि that your Kyang and Wakyang क्या है, आपसे इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कांग, केयांग और बाक्यांग क्या है। तो these are the dance forms of the Kinnaur, याद रखिएगा। बाक्यांग की अगर बात करें, देखिए वाक्यांग मोस्टली परफॉर्म किया जाता है वुमेन्स के द्वारा, याद रखिए वुमेन जो है they perform this particular dance, hashtag कर लीजिए। Then उसके बाद 2 और 3 rows of dancer facing each other, ठीक है जी, 2 से 3 रोज जो है ये बनाई जाएंगी इस पर्टिकुलर डांस में। और उसके बाद आप बोलेंगे that पर dancer of one row move rhythmically backward. देखिए क्या होगा इस डांस में, जैसे 2-3 रोज हमारी बनी हुई हैं, एक रो अगर रिदमिकली मूव करेगी फॉरवर्ड तो दूसरी बैकवर्ड जाएगी, फिर दूसरी बैकवर्ड आएगी तो ये जो है पर्टिकुलर आपकी फॉरवर्ड मूवमेंट करेगी। इस तरह से ये मूवमेंट आपको इस डांस में देखने को मिलेगी और ये एक इंपॉर्टेंट डांस है किन्नौर का।
Other dances, you can say other dances से पहले आइए देख लेते हैं, you can say Vanyangchu. Vanyangchu is hashtag very very important dance of the Kinnaur, male dance, याद रखिएगा, this is the male dance of Kinnaur, ठीक है जी। Then उसके बाद देखेंगे that free style dance है on any selected tune. Free style dance आपसे सीधी स्टेटमेंट पूछेगी कि that particular Kinnaur के अंदर फ्री स्टाइल डांस जो है, समझ रहे हैं मेरी बात, तो करेक्ट इनकरेक्ट जो है आपसे इस तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं। उसके बाद you can say womens जो है, they women sometime provide the vocals, बाहर से आवाज जो you can say कुछ एक गाना टाइप फीलिंग जो है वो अपना शो करती हैं, लेकिन यस बेसिकली ये जो डांस है एक मेल डांस आपको देखने को मिलेगा। किन्नौर के अंदर जो इंपॉर्टेंट जैसे जैप्रो, जैप्रो is very important, याद रखिएगा। जैप्रो जो है ये किन्नौर की हैंगरैंग वैली में आपको देखने को मिलेगा। Then उसके बाद शहोन, शहोन और you can say Katkappa. Then उसके बाद Tali Lamu is again a very important dance. Then उसके बाद yes Yando Mando is very very important for your exam. तो yes Yando Mando is nothing but it is a dance in the Kinnaur. चलिए बढ़ते हैं आगे, उसके बाद देख लेते हैं लाहौल स्पीति में कौन कौन से डांसेस हम लोगों को देखने को मिलेंगे। If we talk about the Lahaul Spiti, Sant and Sabu are the very important. देखिए सांत और साबू जो है these are the Buddhist dance, यानी कि बौद्ध लोगों के ये डांस हैं and they are perform in the memory of Lord Buddha, याद रखिएगा इस बात को। इसमें ये जो सांद है, Sand is dedicate to the song prayer for the Buddha. Buddha के लिए जो प्रेयर्स you can say उनको बोला जाता है सांद। और वहीं अगर बात करें शाबू की, शाबू जो है it is dance at the festival and depict the belief and feelings of the people in this area. यानी कि इस डांस में आप देखेंगे साबू जो है इसमें डांस है और you can say सांद जो है एक तरह के सॉन्ग्स जो हैं, they are the songs of prayer for the Buddha. इसमें इन डांस में you can say लोगों के जो बिलीफ है बुद्धा के लिए, लोगों की जो फीलिंग्स है उन फीलिंग्स को दर्शाया जाता है। और आप बात करेंगे yes on the eve of new year, हर नए साल में आप देखेंगे कि लामास जो है ये कोर्ट यार्ड में खड़े होंगे और कोर्ट यार्ड में जो है ये परफॉर्म किए जाते हैं the those who belong to the yellow hat sect. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए, याद रखिएगा। Sand and Sabu dance they are mainly perform by the yellow hat sect Buddhas, alright. चलिए then उसके बाद देखेंगे लैंगडार्मा, हैशटैग कर लीजिएगा लैंगडार्मा। लैंगडार्मा एक बहुत इंपॉर्टेंट डांस है लाहौल स्पीति का, that means the evil king dance my dear. Langdarma was, he was a king actually, he was a king of Tibet, okay. आप देखेंगे इसमें फीचर क्या है, फीचर इसमें है मर्डर ऑफ एविल किंग जिसका नाम लैंगडार्मा था, ठीक है जी। लैंगडार्मा याद रखिएगा।
रालपा, रालपा सेन जो थे ये एक रूलर हुए, उनके भाई थे ये, ठीक है जी। रालपा सेन जो थे तो इन्होंने नंबर ऑफ बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज बनवाई हैं, लेकिन ये जो रैंगडालमा थे इन्होंने इनकी मृत्यु कर दी थी। Then उसके बाद प्रोसिक्यूशन स्टार्ट हो गया था Buddhist, you can say Buddhist monks का, लेकिन बाद में एक बुद्धा हुए, उन्होंने इनको मारा और उसी पर्टिकुलर सीन को जो है इस डांस में डेपिक्ट किया जाता है in the form of dance you can say. तो लैंगडार्मा जो है ये एविल किंग डांस है, याद रखिएगा, this is a dance drama you can say. और यस, यहाँ पे स्टोरी जो है यहाँ पे रालपा सेन से जो है ये जुड़ी हुई है। तो Langdarma is a evil king dance. उसके बाद अदर डांसेस की बात की जाए लाहौल में तो आप देखेंगे that Saheni, Saheni is a dance, लेकिन सबसे important my dear Garfi, Garfi is a dance. Remember Garfi is the oldest form of dance in the Lahaul Spiti. Hashtag कर लीजिएगा इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को that yes Garfi is the oldest form of dance in the Lahaul Spiti, याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट को, यह सिरमौर। देखिए सिरमौर में हम लोगों को बहुत से डांस फॉर्म्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पे देखो गी डांस। तो गी डांस जो है ये कहाँ होता है? सिरमौर में। Gi is nothing but a question answer dance होता है म्यूजिकल टोन पे, पहली बात। दूसरा डांस अगर धधायर की बात करें, ठीक है जी, तो Dhadhayar is also a dance जिसमें क्या होता है, the people hold aloft weapons my dear and yell. देखो क्या होता है इस डांस में, जो लोग जो है पर्टिकुलर डांस करते करते जो तलवारें वगैरह उनके पास होती है, वेपन्स होते हैं, उनको ना हवा में इस तरह से हिलाते हैं और जोर जोर से चिल्लाते हैं, येल, ठीक है जी, दे येल my dear. तो धधायर डांस में याद रखिएगा that people aloft the weapons. उसके बाद अगर बात करेंगे रासा डांस, रासा डांस की बात करेंगे my dear, yes, इसमें क्या होता है, देखो इस पर्टिकुलर डांस में क्या होगा, in the Rasa dance the dancer step back and forth, sit and leap up alternatively. यानी कि क्या होगा इस डांस में, देखो अगर मैं बताऊं इस डांस में क्या होगा, इस तरह से हाथ की इस मूवमेंट को समझिए, that particular पहले तो ये ट्रू एंड फ्रो चलेंगे इस तरह से, ठीक है, और साथ साथ में ही ये अप एंड डाउन मूवमेंट भी करेंगे। ये as you see Rasa dance में क्या होगा my dear, जो डांसर्स हैं, ठीक है जी, ये आगे पीछे भी जाएंगे और साथ साथ में ये ऊपर नीचे भी होंगे। इस तरह की डांस फॉर्म को बोला जाता है आपका रासा डांस। Then उसके बाद Swang Tegi, remember this particular Swang Tegi जो है ये दिवाली के टाइम पे आप you can say perform किया जाता है, जिसमें आपको टाइगर मास्क जो है यूज करते हुए दिखेंगे लोग। तो या सिरमौर के अंदर आप देखेंगे that Gi is important, Dhadhayar, Rasa, then उसके बाद स्वांग तेगी। तो उसके बाद अगर बात करें हम Dharvedi and Dharondi, these are also an important dances of Sirmaur. तो ये आप देखेंगे these are the religious dance. और उसके बाद आपको मिलेगा ठोडा डांस, ठीक है जी। तो ठोडा जो है it is nothing but it is similar to the archery.
इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, याद रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए the Jhuri गी रासा, the धायर धरौंडी स्वांग तेगी। Then उसके बाद देखिए पडुआ, पडुआ डांस जो है ये भी आपका सिरमौर के अंदर परफॉर्म किया जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे। उसके बाद देखिए बुराह डांस जो है ये भी आपका सिरमौर में मिलेगा। तो ये 10 से 15 लोग जो है इस पर्टिकुलर डांस को परफॉर्म करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस बुराह डांस में आपका जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है उसको बोलते हैं हुरकी। हुरकी जो है इसको बोला जाता है my dear. और एक बैटल एक्स यूज होती है जिसको बोलते हैं डांगरा। रिमेंबर कि डांगरा और हुरकी जो है किस डांस में यूज होती है, then this is the Burah dance of the Sirmaur my dear. चलिए उसके बाद बढ़ते हैं आगे, देखते हैं चंबा के अंदर हम लोगों को कौन कौन से डांस देखने को मिलेंगे। Then you see Jhanjhar, जैसे झंझरारा जो है एक शादी है, वैसे झांझर एक डांस है चंबा के अंदर। झांझर जो है मेल फीमेल दोनों का है, रिमेंबर। Then उसके बाद Dangi, Dangi is also a dance my dear. ये मोस्टली फीमेल्स जो है इसको छतराड़ी के अंदर जो है आपका परफॉर्म किया जाता है और इसमें सुनू और भूकू के लव सॉन्ग्स जो है वो गाए जाते हैं। Remember Dangi is a female dance, जबकि झांझर जो है ये मेल फीमेल दोनों का है। उसके बाद देखेंगे then Sikri dance my dear. तो सिकरी डांस जो है ये सूही मेले के टाइम पे होने वाला जो डांस है, it is the Sikri dance. और इसमें you can say the songs in this particular dance tells the beauty of Mauda flower, ये बात भी आपने याद रखनी है। उसके बाद नवाला डांस आ जाता है। Nawala dance my dear, yes, Lord Shiva, depicting the scenes from the life of Lord Shiva, ये नवाला डांस है। और उसके बाद दंदरास डांस जो आप देखेंगे तो traditional dance performed by the Gaddi people with uttering sound J J और सी सी, यानी कि इस तरह की आवाजें जो है डांस करते समय जो है वो निकालेंगे और इसी डांस को बोलेंगे Dandras dance as you see. तो यहां पे याद रखिएगा कि आपके चंबा के अंदर झांझर, दांगी, सिकरी, नवाला, दंदरास जो है, these are the important dances of district Chamba. चलिए बढ़ते हैं आगे। उसके बाद कुल्लू की बात करें तो कुल्लू में आप देखेंगे that we have a Nati, Kharayat, Philli, Luddi, Ujgajama, hashtag कर लीजिए, then Banthara, then उसके बाद you can say Chandgebrika is a dance, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। चंदगेब्रिकार जो है ये भी डांस है। बंथाड़ा, उजगजामा, लुड्डी, फिल्ली, खरायत और नाटी जो है आपको ये कुछ इंपॉर्टेंट डांसेस देखने को मिलेंगे कुल्लू के। <clears throat> नाटी की अगर बात करें, Nati is open for all, ठीक है जी, सभी के लिए। It is look like a classical dance है एक तरह का, याद रखिएगा, जहां से आपको जो चीजें याद रखनी है, ठीक है जी। And embrace the number of dances like Dhili, Dheki, Phe, Kahika और धराही, ठीक है जी, दहारी जो है इस तरह की चीजें आपको मिलेंगी। कुल्लू की बात करें तो कुल्लू में इस नाटी को सिराज नाटी के नाम से जाना जाता है। कुल्लू की नाटी जो है it is slow moving dance form of Lasya variety, hashtag कर लीजिएगा इस पर्टिकुलर पॉइंट को।
Nati is not only the dance, ये इसका कलेक्टिवली मीन है आपका जो वोकल लिरिक्स है, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट जो इसमें यूज होंगे एंड उसके साथ साथ डांसिंग स्टेप और बॉडी मूवमेंट, इन सबको जब अट्यून्ड किया जाता है रिदमिकली, उस पूरी चीज को बोलते हैं नाटी एज you see. इसमें ऑर्केस्ट्रा जो होता है it sitting in the centre, centre के अंदर आपको मिलेगा, जिसमें आपके ढोल, नगाड़ा और दो करनाल्स ट्रम्पेट जिन्हें बोलते हैं, और साथ साथ में एक सहनाई जो है आपको देखने को मिलेगी। तो नाटी is quite important, जिसमें आपको लास्या वैरायटी और क्लासिकल डांस, ये दो चीजें जो है यहाँ पे याद रखनी है। कुछ एक और डांसेस फॉर्म है आपके हिमाचल प्रदेश में, जैसे आप देखेंगे बिरसू। देखिए Birsu is a popular dance in upper Shimla and Sirmaur, पहली बात। दूसरी बात, इसको खुंड पीपल जो है they perform this particular dance. And who are the Khund? Khund are the martial people of these areas, यानी कि शिमला और सिरमौर के जो मार्शियल पीपल है उनको बोला जाता है खुंड, ठीक है जी। Then उसके बाद आप देखेंगे Ghughti. Ghughti is very important dance, it is dance of youngster my dear. और इसमें क्या होता है, the dancer stand one behind the other holding the coat tail of one in front, यानी कि लोग एक लाइन में होंगे, वो एक दूसरे के एक कोट जो उन्होंने पहना होता है उस कोट के एक छोर को पकड़ेंगे and then the particular move my dear, movement करेंगे। उसके बाद बात करेंगे बुराह एंड सी, तो जुबल वैली और रोहड़ू वैली जो है शिमला की, they are important, ठीक है जी। यहाँ पे आपको ये डांस फॉर्म्स देखने को मिलेंगे and these are nothing but the ballet and opera in the language you can say. उसके बाद बात करें कीकली डांस, बहुत इंपॉर्टेंट है, हैशटैग कर लीजिएगा। कीकली डांस कांगड़ा, हमीरपुर एंड ऊना, यहाँ पे यंग गर्ल्स के द्वारा ये डांस किया जाता है। इसमें होता क्या है, the girls hold the hands crosswise and rotate fast on their toes, ठीक है जी, एक दूसरे का हाथ पकड़ेंगी वो और रोटेट करेंगी, ये बात आपने याद रखनी है। तो these are some important dances of Himachal Pradesh. Okay, then उसके बाद अगर हम बात करें लैंग्वेज की, तो लैंग्वेज में अगर आप देखेंगे हिमाचल प्रदेश में, ठीक है जी, तो अगर हम बात करें लैंग्वेज की, तो लैंग्वेज में आप देखेंगे दैट पहाड़ी लैंग्वेज जो है it is Sanskrit in origin and it is the mixture of Sanskrit, Urdu and some local dialect of the hill areas. यानी कि पहाड़ी जो है एज you see ये संस्कृत, उर्दू और जो आपके लोकल डायलेक्ट्स हैं उनका एक पर्टिकुलर you can say संगम है, मिक्सचर है। अगर हम बात करें डिफरेंट एरियाज में बोली जाने वाली लैंग्वेज, तो आप यहाँ पे देखेंगे that yes, Sirmaur के अंदर जो लैंग्वेज बोली जाती है उसमें आपको मिलेंगे गिरितारी। गिरितारी के बाद उसके बाद you can say Vishwai is a very important language my dear. Vishwai is a language जो आपकी जो चूड़धार के नजदीक वाले एरियाज है, एज you see Churdhar जो है ये चौपाल और शिमला का जो चौपाल है उसको बाइफर्केट करता है, you can say separate करता है सिरमौर से।
तो उन एरियाज में बोले जाने वाली जो लैंग्वेज है उसको बोलते हैं बिश्वाई लैंग्वेज। Then उसके बाद Giripari is a language, remember it is a purely Pahari language, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए हो सकता है। Then उसके बाद बात करें सोलन की, सोलन में आपको मिलेगी भगाटी लैंग्वेज, सोलन वाले रीजन में बोली जाने वाली। हिंडूरी, हिंडूरी आपकी नालागढ़ में है। Then उसके बाद Bhaglani is the language spoken in the Solan. Shimla की अगर बात करें तो शिमला में क्योंथली, ऑब्वियसली क्योंथल एरिया में बोली जाने वाली। Then उसके बाद कोची, कोची के बारे में देखेंगे। Then उसके बाद Baradi, Baradi is very important in Jubbal areas my dear. और उसके बाद Kirni is a language used in the part of Tharoch. Tharoch princely state जो थी, उस प्रिंसली स्टेट के अंदर जितने भी एरियाज आते थे उस टाइम पे, उन एरियाज में बोली जाती है लैंग्वेज किरनी। वहीं अगर बात करें हम कोची की, तो yes my dear, the dialect spoken in the Rampur, Kumarsain और कोटगढ़ रीजन जो है and the near by part जो है सतलुज वैली के, वहां पे बोले जाने वाली लैंग्वेज को बोला जाता है कोची लैंग्वेज। चलिए बढ़ते हैं आगे, उसके बाद देख लेते हैं किन्नौर के अंदर कौन कौन सी लैंग्वेज बोली जाती हैं। एज you see बहुत ही इंपॉर्टेंट, यस हैमस्कैट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हैशटैग कर लीजिएगा। रिमेंबर किन्नौर की जो 75% जनता है, 75% पॉपुलेशन जो है किन्नौर में, वो इसी लैंग्वेज को बोलती है। Then उसके बाद Rakdame is the language. Then उसके बाद Sangnaur is the language spoken in the Kinnaur. कहाँ पे? संगनौर एक गांव है पूह सब डिवीजन में, वहां पे बोले जाने वाली लैंग्वेज को बोलते हैं संगनौर। Then उसके बाद देखिए जांगियाम, बहुत important my dear. Jangiyam language Kinnaur में कहाँ बोली जाती है? जांगी विलेज में। Then उसके बाद लिपा एंड असरांग जो गांव है किन्नौर के अंदर, वहां पे बोली जाती है जांगियाम विलेज। Then उसके बाद you can say Sumecho. Sumecho is a language which is spoken at the Labrang, Spilo, Teling और रस्कलैंग विलेज जो है, इन गांव में बोले जाने वाली लैंग्वेज को बोलते हैं you can say Sumecho. अब यहाँ पे देखो ध्यान देने योग्य बात that Kinnauri और जनग्राम ये जो लैंग्वेज है, यानी कि यहाँ पे हमने देखा जांगियाम भी, तो किन्नौरी और जांगियाम का जो मिक्सचर है वो लैंग्वेज आपकी बोली जाती है पर्टिकुलर रक्षम और चितकुल में। हैशटैग कर लीजिएगा इस पर्टिकुलर पॉइंट को, मे बी एग्जामिनर आस्क you कि यस रक्षम और चितकुल में कौन सा पर्टिकुलर, तो किन्नौरी और you can say Jangram और या फिर आप जांगियाम बोल सकते हैं, इनका जो मिक्सचर है वो आपको मिलेगा रक्षम और चितकुल के अंदर। उसके बाद बढ़ते हैं आगे, देखते हैं लाहौल स्पीति की बात। तो लाहौल स्पीति में बोले जाने वाली लैंग्वेज की अगर बात करें तो सबसे पहले Bhoti is very important. Bhoti जो है ये आपकी स्पीति, भागा और चंद्रा वैली यहां पे बोली जाती है। Remember my dear, Lahaul Spiti में जितनी भी लैंग्वेज बोली जाती हैं, जैसे आप देखेंगे भोटी, then उसके बाद Gaheri is a language, then Manchad and you can say Changsa, ये जो इस तरह की लैंग्वेज आपकी लाहौल स्पीति में बोली जाती हैं, उन सभी लैंग्वेज में Bhoti is the only language जिसके पास अपना ग्रामर है और अपनी स्क्रिप्ट है। ये बात आपने याद रखनी है दैट भोटी जिसको स्पीति में और भागा और चंद्रा वैली में बोला जाता है is the only language here who has a grammar and script my dear. उसके बाद बात करें गहेरी की, तो यस my dear, ये आपके केलोंग के एरिया के आसपास बोले जाने वाली लैंग्वेज है। उसके बाद बात करें Manchhat, Manchhat is the mixture of Hindi and Tibetan, remember this particular point, ठीक है जी। तिब्बतन और हिंदी का जो मिक्सचर है उसको मंछाद या ये मंछात लैंग्वेज बोलते हैं। और उसके बाद चांगसा, ये दोनों लैंग्वेज जो है ये आपकी चिनाब वैली के आसपास जो है बोली जाती हैं। तो उसके बाद लाहौली, ऑब्वियस सी बात है, अगर ओवरऑल देखा जाए तो लाहौल की लैंग्वेज को लाहौली की कैटेगरी में डाला जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं बिलासपुर की। तो बिलासपुर में अगर आप देखें, you can see, देखो बिलासपुर में पहले तो बात आपने याद रखनी है, पहली तो बात ये that G A Grierson हुए जिन्होंने लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया दिया था, उन्होंने बोला दैट ये जो कहलूरी है, बिलासपुर है, it is the offshoot of rude Punjabi, यानी कि पंजाबी की ही एक ब्रांच जो है जी ए ग्रेरिसन ने माना इस बिलासपुरी लैंग्वेज को। लेकिन उसके बाद टी ग्राहम बैली हुए, टी ग्राहम बैली ने एक डिटेल्ड डिस्कशन दिया, एक डिटेल्ड सर्वे दिया on the dialect of the Shimla hills and he describes that. Remember my dear, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपके एग्जाम के लिए। तो आप देखेंगे that T Graham Bailey ने क्या बोला, एक डिटेल्ड सर्वे दिया डायलेक्ट ऑफ शिमला हिल्स का और डिस्क्राइब किया that there are 6 dialect in the Bilaspur. और वो 6 कौन कौन से थे उनमें से आप देखेंगे कुछ एक इंपॉर्टेंट, जैसे उसने बोला बिलासपुर में कहलूरी बोली जाती है, जो मेन टाउन है वहां पे आपको देखने को मिलेगी my dear Kahluri language. Then उसके बाद आप देखेंगे सदर्न बिलासपुरी, बिलासपुर के साउथ वाले एरिया में बोली जाने वाली। Then उसके बाद Dami is a language, then western Bilaspuri और नदर्न बिलासपुरी my dear, ये कुछ इंपॉर्टेंट लैंग्वेज आपकी बोली गई है बिलासपुर के अंदर, ठीक है जी। तो ये आपने याद रखना है और ये पॉइंट आपने भी याद रखने हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, उसके बाद देख लेते हैं कौन कौन सी पर्टिकुलर लैंग्वेज। अगर हम बात करें कुल्लू, तो कुल्लू में ऑब्वियसली सिराजी, सैंजी और कुल्लूवी is the language. Chamba की बात करें तो चुराही, चुराहा एरिया में बोले जाने वाली, पंगवाली पांगी में बोले जाने वाली, ओवरऑल चंबा में बोली जाने वाली चंबियाली, भरमौरी और भटियाली, इसको भटियाती भी बोल सकते हैं, भटियात एरिया में बोली जाने वाली और भरमौर में भरमौरी। वहीं कांगड़ी लैंग्वेज की बात करें <clears throat> तो कांगड़ी my dear, तो आपके हिमाचल के you can say Sarkaghat, Ghumarwin, Joginder Nagar, Una, Hamirpur और कांगड़ा, इन एरियाज में जो बोली जाती है लैंग्वेज उसको बोलते हैं आप पर्टिकुलर कांगड़ी लैंग्वेज। मंडी में मंडियाली है, सुकेत में सुकेती है, याद रखिएगा, ठीक है जी, सुकेत। अच्छा एक और बात आपने याद रखनी है, ये जो सुंदरनगर है आपका, ठीक है जी, सुंदरनगर और करसोग, याद रखिएगा करसोग और सुंदरनगर में लैंग्वेज बोली जाती है सुकेती, ठीक है जी। और मंडी टाउन में, मंडी वाला जो रीजन है वहां पे बोली जाती है मंडियाली। सुकेती के लिए ये याद रखिएगा करसोग वाला पॉइंट भी, that particular. Okay, then यहाँ पे आप देखेंगे यस कांगड़ी जो है इन एरिया में बोली जाती है, लेकिन अगर बात करें कांगड़ा सब डिवीजन की तो यहाँ पे आपको डोगरी और पंजाबी का एक मिश्रण जो है वो देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए, सो यस my dear, तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट डांसेस, then कुछ एक ड्रामास, then उसके बाद लैंग्वेज हम लोगों ने देखा। नेक्स्ट पर्टिकुलर पार्ट में हम बात करेंगे fair and festival of Himachal Pradesh. अभी तक के लिए इतना ही। Thank you so much, have a great day, thanks again.